वेलकम बैक विद अनदर वीडियो इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रैक्टिसेंट 15.1 क्लास 8 के मैथमेटिक्स में तो इस वीडियो में जो है हमने करना क्या है कि हमें पैरलेलोग्राम के फॉर्मले को समझ करके और उसकी एकसराइस करने हैं तो वीडियो शुरू करने से तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर दिको सबसे पहला कोस्चन दिया है मैं कोस्चन भी समझाओंगा साथ में फॉर्मला भी समझाओंगा और कॉंसेट भी समझाओंगा तो थोड़ा सा शॉर्टकट है बट अच्छा है आप समझ लोगे क्या होलता है दिवास ऑफ परलेलोग्राम इस एकी सेंटीमिटर और हाइट इस एलायवन सेंटीमिटर फाइनिटस अरिया पाइलोग्राम है पहला कोस्चन पैरलेलोग्राम क्या होता है अपैरलेलोग्राम एक ऐसा quadrilateral है फॉर साइड वाला जिसमें अपोजीट जो होते हैं यह यानि AD वो parallel होता है BC के मतलब AD जो है वो parallel है BC के और AB parallel to AB parallel to AB parallel to RDC तो कहने का मतलब क्या है मालूम है कि opposite side जो होती है वो parallel होती है तो वो parallelogram है अगर parallel हाँ ठीक है यह समझ गया होगे अब देखो इसमें क्या होता है इसमें base का है नीचे यह जो part है यह जो part है वो base है यानि इसमें क्या बोला है इस base of a parallelogram is 18 तो यह base जो है यह पूरा कितना दिया है 18 cm मतलब B से लेके C तक BC जो है 18 cm दिया and height 11 cm यह AE इसकी height है तो 11 cm इसकी height height हमें सा सीधी होती है A, B इसे मत मान लेना इसे लिखना कैसे था given में जो दिया है base और height वो लिख दिया to find क्या निकलना एरिया निकलना है formula हमें निकलना है area of parallelogram base into height ठीक है अब हम क्या करेंगे solution ओके अच्छा तो solution में क्या करेंगे हम यह आप ऐसे लिखेंगे area of area of 1 second area of parallelogram ठीक है अब दिखो यहाँ पर parallelogram को मैंने is equal to sorry parallelogram को सब parallel line और GM gram लगती है ठीक है base into height ठीक है base की value कितनी है base है 18 multiply height कितना है 11 ठीक है अब दोनों एक और बात है 18 cm multiply by 11 cm तो क्या होगा पता है इक्वल टू 18 बंजा 18 एट वन कहरी 18 बंजा 18 और वन नाइट 198 cm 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 का square ठीक है तो आपका जो है यह answer है बस दीको कितना सीधा साधा answer था आपका बहुत आसान दरीके से यह solve हो गया अब बढ़ते हैं next question की तरफ ओके फ्रेंड आप करते हैं question number second तो question number second में आपके सामने क्या दिया है if area of parallelogram is 29.6 square cm its base is 8 cm finite height मतलब इस बार क्या दिया है इस बार हमको area देके रखा है area is equal to 29.6 cm square को हम square cm भी लिख सकते हैं दूसरा हमको base देके रखा है base is equal to 8 cm उके मतलब इस बाक पूरा area देके रखा है और यह पूरा base देके रखो है 8 cm लेकिन हमको यह height निकाल लिए पता नीके मिए ठीक है find its height तो हमें क्या पता करना है धां अब करना है ठीक है, base into height, ओके अब देखो, solution क्या होगा, area of parallelogram, तो यहाँ पे, area of parallelogram is equal to, base into height, तो यहाँ पे हमने लिख दिया, base into height, फिर से, ठीक है, ओके, अब देखो यहाँ, क्या दिया है, हमको area दिया है, कितना दिया है, 29.6 is equal to, base कितना दिया है, base दिया है, 8, multiply by, height हमें निकालना है, height तो दिया है नहीं, यह वो निकालना है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह अपन में, divide में आ जाएगा, upon में, divide में आ जाएगा, तो यह 29.6 upon 8 is equal to height, अब आप सोचुगे, इसे कैसे solve करें, तो यहाँ दिवाइड कर लेते हैं, 29.6, divide में 8, तो देको, 8, 3, 24, य यहाँ पर 0.6 बचा है, ठीक है, तब देखो, 8, 7, 56 होता है, लेकिन जब यहाँ पॉइंट लेंगे, तो यह point हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस करेंगे, तो यह 3.7 आएगा, तो यह जो है, यह जो हो गया, 3.7 is equal to height हो गया, ठीक है, तो यह 3.7 cm ले ले लेना, क्योंकि यह 8 cm नीचे में आएगा, कट जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, इस तरह आपका solution था, आप screenshot ले सकते हैं, अब बढ़ते हैं, last question, अब करते हैं, इस practice set का last question, ठीक है, देखो, बहुत मज़ेदार है, बोलता है कि area of, यहाँ पर देखो, इस area of parallelogram is 83.2 cm, its height is 6.4, height दिया है given में हमको है, area is equal to 83.2 cm, और हमें height देके रखा है, तो वो height क्या चीज़ है, वो है 6.4, ठीक है, इसे हम cm में ले लेते हैं, अच्छा हमें क्या पता करना है, हमको पता करना है, base पता करना है, ठीक है, base पता करना है, ठीक है, ठीक हमने formula लिखके रखा है, area of parallelogram is equal to base into height, और solution कर हैं, यहाँ भी हमें एक बार यह लिखना पड़ेगा, area of parallelogram, तो area जो है, वो कितना, 83.2, ठीक है, तो यहाँ भी लिख दो, 83.2 is equal to base हमें निकालना है, तो base को ऐसे ही लिख दो, into height कितना height है, 6.4, ओके, अब देखो यार, यह multiply में इधर divide में आ जागा, तो 83.2 upon में 6.4 is equal to base हो जाएगा, अब बोलोगे, sir, आप इसको कैसे solve करेंगे, तो इसको 10 से जब आप multiply कर दोगे, उपर नीचे, तो यह point हट जाएगा, तो 832 upon में 64 is equal to आपका base आजाएगा, अब जो है, इसे में बाजू में करता हूँ, कैसे, अब आप इसे आप divide दो, ठीक है, कैसे divide दोगें देखो, 800, sorry, हमें divide किसे देना, 64 से, और वो किसमें, 832, ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, 64, वन जा, 64, ठीक है, माइनस करेंगे, 13 में से 4 गया, तो 9, और यहाँ पे 7 में से 6 जा तो 1, और यहाँ पे 2, अब फ्रेंच देखो, इसका टेबल कितनी बार पढ़ोगे, इसका टेबल आप पर हो, 3 टाइम, 3, 4, 2, 1, 1, 2, 1, 3, 6, 18, 1, 19, ठीक है, तो यहाँ पे यह जो है, पूरा कैंसल, 13 आ गया, तो यहाँ पे देखो, इसको जब आप बेस यह करोगे, तो आपका बेस कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा, बरबर न, so therefore, base is equal to 13 cm, तो फ्रेंच इस रेट, रेट, सब्सक्राइब नाम का बटन दिया न, उधर न, खूब जोड से एक थंब मारो, और जो है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद,